अब लॉट्ट त्यर्टेस्टि बॉट चैप्टर नुबर 10 फिम्पल मसीन्स अम बात करें वेटा सिम्पल मसीन्स के रिकार रिकार्ड थे हमारा टॉपिक यह में लिए यह मशीन इस दिवाइस वर टूल which helps us to do work easily, یعنی machine मिटाय प्रकार की device होती है जो हमारी help करती है, शायता करती है किसी भी काम को आसानी से करने के लिए यानि a machine is a device ये machine है कैसी device और tool होता है which helps जो हमारी शायता करती है us to do work easily काम को आसानी से करने के लिए efficiently, अच्छी दरे से and faster और जल्दी से यानि a machine is a device और a tool which helps us to do work easily efficiently and faster यानि एक machine एक ऐसी device होते है एक ऐसा tool होता है जो किसी भी काम को असानी से जल्दी से और पूर्ण रूप से अच्छी दर्शे करने के लिए क्या होता है साहता करता है simple machines do work either by changing the direction of force और by reducing the effort needed यानि जो simple machines होती है वो work करती है do work either by changing the direction of force यानि यह तो आप direction of force को change करके करती है या by reducing the effort needed या जो effort लगा रहे है ना उनको गटागे we will now discuss some example of simple machines अब हम discuss करेंगे कुछ simple machines के example बिटा बिंगो नॉलेज में क्या है man has always tried to invent machines to reduce the effort while doing work the earliest of them is the view इन्होंने बताया कि जो इंसान है आदमी इमानो वो मेंसा try करता रहता है to invent the machines machines को खोजने की to reduce the effort ताकि वो effort को गटासके while doing work यहीं काम करते हैं वह तो effort को गटासके ऐसी machine की invention की खोज करता रहता है कौन मानों the earliest of them is the wheel और सबसे पहला जो हमारी खोजती इंवेंशन थी वो क्या थे भई मारी wheel पहिया था बिटा now we are talking about liver liver भी क्या हमारी एक simple machine है liver is a rigid bar or road that rests on a spot called fulcrum क्या बोलते है delivery क्या होता है प्रविजिट बार होता है ठोस होता है solid होता है रोड होता है एक smart stone होता है that rest on sport जो sport पे जो sport करता है rest में cards क्या बोलते हम fulcrum it's some time it is a simple machine यह simple machine होती है used to lift heavy weights यह एक simple machine होती है जो heavy weights को lift करने काम आती है with minimum amount of effort कम से कम effort लगाके with the minimum amount of effort यहनी हम कम से कम effort लगाके ज्यादा से ज्यादा load को क्या अगर सके उठा सके उस सीज़ को क्या बोलते हैं lever बोलते हैं या sometime it is known the fulcrum for example उधान के तोर पे in order to move a big stone with hands or with the help of a stick a person need to apply a lot of force अगर simply हम किसी बड़े है पत्थर को उठाने को से करते हैं आपने आथों से या किसी stick के दोवारा या किसी area land below the road के नीचे अंगर आप छोटा स्ट्ओं यक्रा पत्थर concert यह चोटा स्टों लगा दिया यह पे कोई पथर नहीं यह तो जो बड़ा पत्थर है वो मूँ कर जाता है इसके साथ कम अफर्ट के साथ अगर आप स्टों नहीं लगाओगे जो फलक्रम उसको नहीं लगाओगे लोड को के निचे तो उससे क्या हो गारा एफर्ट ज्यादा लगेगा अगर अगर अम फलक्रम का यूज करेंगे जाए तो जो फलक्रम के अफजर्ट रटा हो कि बड़े घट जाता है इस जाता है रिदू जाता है इस दाव फलक्रम के लाता है इसका यह प्रहएं निली दो लोटन दफोर्स इस एप्लाइट उड़ा रिफर्ट चुलिट्ट पॉर्ड फोर्स लगा रहे हैं कि पर और बीच में करका दिया फॉल कर दिया फॉल कर दिया हमारा यह एक स्माल स्टों जिसके दोओरा जब अमारा फॉर्ट के था है रिडियू फलक्रम इसका यूज़ की सिर्ट तब ही एफर्ट को रिडूस करने के लिए आगे इसके अंदर दा लोंगर दा रोड और दा लिवर दा इजिए इस तो मूझ दा लोड जितनी ज़ादा लंबी आपके लंबी रोड होगी विटा यह लिवर होगा तो आप लोड को असानी से किया कर सकते हो जज़ादा हो कि इसके साथ आपके लंबी रोड के साथ तो जो आपका effort हो भी करता है घट जाता है यानि आप कम effort के साथ भी heavy load को एक स्थान से दूसरे स्थान पर replace कर सकते हो some examples of liver that we use in our day-to-day life are hammer जैसे होड़ा होता है टॉंग्स होते हैं सीजर होती है कैची वगार प्लायर्स होते हैं नेल क्लिपर्स जो नेल काटने वाले होते हैं इस प्रकार से जो पार्क बगएर रहा होते हैं इसको बोलते हैं सीजर टाइप जूला क्लिवर्स आगे क्या है अमारा लीवर्स आर्केटराइज अंडर थ्री डिफ्रेंट क्लासिज लीवर्स क्लासिफाइट क्या है तीन क्लासिज लिन इस क्लासिफिकेशन इस बेस्ट ओन दा पोसिशन ओफ फॉल्क्रम यह जो क्लासिफिकेशन था लीवर का इडिपैंड कर रहा था किसके पर बटा पोसिशन के ओपर और किसकी पोसिशन दी हो फॉल्क्रम की लो वलकरम इसे बिट्विन दा एफर्ट एफर्ट एड लोड तो इसके एग्जम्पल क्या होंगे पहली जो क्लास दिलिवर्स किसमें लिए फलकरम के लिए बिट्विन था बीच में था इसके एफर्ट और लोड की इसे शीजर है ट्रोली है प्लायर्स है सीशा है इस परकार के लोड इसे सेकर्ट ने डवकरण होते हैं किस ओप्ल क्लास लिवर्स के वन-स साथर्ट ग्लास एफ च्छिर्ट इस पॉकर्ड होते होगें effort और बीच में कहा है load और थर्ड क्लास बीठा जो आरी नारे लाइस क्लास है in the third class you were effort क्या होता है बीच में होता है load और फल्क्रम के बीच में होता है the fulcrum and the load tongs, इसके एक्जम्पल है tongs and fishing rods tongs जो है Mozart these are the example of third class क्लास लीवर के एक्जाम्पल है इस से प्रकें दर हमारा जो नेक्स्ट टोपिक है इस टोपिक इस नोन एज आ इनक्लाइंट प्लीन वी विल डिस्कूस दिस टोपिक इन आउर नेक्स लेक्चर तिल देन टेक केर विटा थैंक यू बाई